एपिसोड नंबर 99 की स्टार्टिंग होती है और हिशवैन ली को मारते हुए कहता है, मैं तुमको क्यों बताऊँ? तब ली उसके वार से बचते हुए कहता है, मेरे मन में हमेशा तुम्हारे लिए एक बुरा एहसास रहा है और लगातार तुम मेरा विरोध करते आ रहे हो क्योंकि तुम किन लुआई के छोटे भाई हो। और फिर वो उसके मुँह पे पंच मारते हुए कहता है, किन लुआई के साथ मेरे मामलों में हस्तक्षेप करने की बारी तुम्हारी कब आएँगी? फिर ईश्वन उससे कहता है, तुम कितने ज़्यादा बेशरम हो, मेरी बहन से तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। उसकी बातें सुन ली, उसकी कॉलर पकड़ते हुए कहता है, ऐसे कैसे? और मैं ना केवल किनलुआई का पति हूँ, बल्कि मिंगजी और जुआन का पिता भी हूँ। और तभी वहाँ हीशवेन की मॉम आ जाती है और चिल्लाते हुए कहती है, बस बहुत हो गया, क्योंकि तुम दोनों के पास एक दूसरे से लड़ने की एनर्जी है तो तुम दोनों जाकर इसका पता क्यों नहीं लगाते कि किनलुआई को कौन ले गया था? और फिर ईश्वेन कहता है, मॉम उसने शुरू किया था। अब उसकी मॉम उससे कहती है, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन ने लड़ाई शुरू की, और अगर तुमको एक दूसरे से लड़ना ही है तो तुम दोनों यहाँ से बाहर जाकर लड़ो, किन लुआई को परेशान मत करो, जल्दी करो, जाओ। ईश्वन उनसे कहता है हाँ मैं जा रहा हूँ। और फिर वो मन में कहने लगता है, ये ऑर्गेनाइजेशन इस शहर से परिचित नहीं है और कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर होगा जो मुझे उन तक पहुँचा सके। और फिर ली कहता है, भले ही मेरी आंटी मुझे सच ना बताए, लेकिन मैं सब कुछ पता लगा लूँगा। फिर वो दोनों बाहर जाने लगते हैं, तभी ली उससे टकरा जाता है और ईश्वन उससे कहता है, क्या हुआ, क्या तुम मुझसे लड़ना चाहते हो? अब ली उसे रुमाल देते हुए कहता है, मैं ये जानता हूँ कि लॉन्ग फैमिली मेरे अगेंस्ट है और मुझ पर विश्वास करो या ना करो, किन्लुआई जब तक है मैं किन्लुआई के सिवा किसी को नहीं देखूँगा। और ये लो, इससे खुद को पोंछ लो। और फिर ईश्वन उससे कहता है, तुमको नकली बनने को किसने कहा? और मॉम आप उसे बेवकूफ़ नहीं बनने दे सकती। और इस बारे में सोचिए कि पाँच साल पहले उसने मेरी बहन के साथ कैसा बर्ताव किया था। और फिर ली वहाँ से जाते हुए कहता है, इसका जवाब तो समय ही देगा। और फिर वो मन में कहने लगता है, कोई बात नहीं किन्लुआई, मैं अब तुमको कभी नहीं जाने दूँगा और मैं अपने पूरे जीवन में उस तरह का एहसास नहीं करना चाहता जैसे कि मेरी आत्मा का आधा हिस्सा मुझसे छीन लिया गया हो। और भले ही किन्लुआई हमको नरक ही क्यों न जाना पड़े, तुमको मेरे साथ रहना होगा। और वहीं दूसरी तरफ़ ईश्वन उसकी मॉम से कह रहा होता है, पाँच साल पहले उसने मेरी बहन को बहुत ही ज़्यादा दुख दिया और हम उस पर अब भरोसा नहीं कर सकते और आपको भी नरम दिल नहीं बनना चाहिए। तब उसकी मॉम उससे कहती है, मैं एक माँ हूँ और मैं चाहती हूँ कि मेरी बच्ची खुश रहे। और अभी अभी ली ने जो कुछ भी कहा उसके एक्सप्रेशन से साफ़ ज़ाहिर हो रहा था कि वो सीरियस है। ये सुन ही ईश्वन चिल्लाते हुए कहता है, मॉम। और फिर उसकी मॉम उससे कहती है, बातें करना बंद करो और अगर तुम कहीं नहीं जा रहे हो तो जाओ जाकर एक पानी का बेसिन लेकर आओ जिससे मैं तुम्हारी बहन का मुँह धोने में उसकी मदद कर सकूँ। और फिर सीन शिफ्ट होकर हमें कुछ देर बाद का समय दिखाया जाता है जहाँ किन्लुआई की मॉम उसके चेहरे को छूते हुए कह रही होती है, मेरी बच्ची तुमने बहुत ही ज़्यादा दुख झेला है और ऐसा क्यों है कि तुम हमेशा दूसरों के साथ अच्छा बर्ताव करती हो लेकिन दूसरे तुम्हारे साथ बिल्कुल भी अच्छा बर्ताव नहीं करते। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 99 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए सायोनारा।